में पार्म सभार के है हाद मन्य सोनी जी के साथ हमारे मंद्य राश्ट्रिय स्यूसवक संग दिल्ली प्रांथ के प्रांथ संग चालक शिर्मान फुल्पूशन अहुजा जी उबस्तित हैं आपका विश्व ख्यात अहुजा संग शुट्राम स्वी विर्साइब और दिल्ली प्रांथ का आप मानिये संचालक आपके से हम सभी का मार्द शुट्रूशन करें जिनका हमें आज फुद्बोधन और विचार सुनने को मिलेंगे शिर्मान सुरेश सोनी जी आपने अपने में की पॉलिटिकल साइंस में पढ़ाए पूरी कर 1973 से आप संग के पूर्ण कालिक समय देने वाले परचारक बने बिन बिन पदों पे रहे बिन बिन जिम्मेवारिया निभाई आपने विभाग परचारक रहे प्रांथ परचारक रहे अखिल भारतिय सह परचाप पर मुख रहे 2003 से हम सभी का मानिय सहसर कारवा के नाते से मादशन कर रहे हैं आपका ग्यान और विज्ञान पुराध्यात्मा इसके उपर बहुत अध्यान है और ग्यान और विज्ञान को बहुत अच्छे धंग से आप समाविश करते हैं और उसको चोड़ते हैं कि महापुर्ष्यों पर वता मकुशुक्तियों के महंत्म हैं सब्सक्राइब कि जयानका आपने बहुत अध्हां करके कि स्माविश्ट्या हूं और मैं शेनिंगख़ से प्राता करता हूं , अपनो begिता हि झाल झाल माननी ये प्रांते संग चालग जी और समाज की मूल भूद और आधार भूद और सर्वाधिक महतुकुल इकाई ये कुटुंग करिवार इसके प्रभोधन के कारे में लगे हुए सभी आधर ने कारे करता बेनों तथा भाईयों पिछले कुछ महीनों में सारी दुनिया पिछली किसी शतापती के अंदर जैसा अनुभो नहीं किया उस तरह के अनुभो में से गुजरी गए करोना नाम की महामारी विश्व्यापी बनी उसे ने सारे विश्व के जीवन को एक नया अनुभवतिया नये पार्थ मिले हैं आदमी कुछ अपने आप के साथ में जुड़ा परिवार के सदस्य मजबुरी के कारणी क्यों नहो एक दीरगकाल तक साथ रहने को मिला एक दूसरे को समझना एक दूसरे के बीच के अनेको कोई अंतराल हैं विछे हैं उस संदर्व में भी प्रकर्थी को शुद्ध प्रकर्थी क्या होती है शुद्ध जल्द शुद्ध बायू इसके भी अनुगा हुए और जो एक तरह की पूरे विश्व के अंदर उपभोग की होड लगी हुई थी तो एक सही अमित उपभोग से जीना उसका भी अनुगा है एक ही जगे रहना है तो फिर तनाव है डिप्रेशन है समस्या है इसका भी अनुगा हुआ और कुल मिलाकर एक सारे विश्व के अंदर हमारा सोच हमारी जीवन शेली हमारी विचार पद्दती जीवन मुल्य इन सब के संदर्व के अंदर एक पुनर्चिंतन की प्रकरिया थोड़ी प्रारबोई दिखती है और भारत के लिए विशेश बात यह है कि भारत का दर्शन भारत का जीवन मुल्य इन सब के संदर्व के अंदर एक उच्छुकता यह भी दुनिया में दिखाई देती है और इसलिए एक अगर मानव समाज को सुखी होना है तो उसका नमुना क्या हो सकता उसका माडल क्या हो सकता है इस पर भारत का चिंतन भारत का अनुभव यूगों का वो आज के समय में क्या दिशा देता है इसकी दृष्टी से वराज का यह जो अपना कारिक्रम है उसका यह जो विशे रखा है पंचय यग्य से परम भाइभव इस विशे के मात्यम से इस समगर विशे के उपर आज अब कुछ विचार करेंगे हमारे जो पूर्वस्ते रिशे मुनी उन्होंने जब दुनिया का विशेशन किया तो ध्यान में आता है कि यह जो स्रश्टी है इसमें चार प्रकार की दुनिया हैं चार तरीकी श्रश्टी है जिसको हम पंच्य महाभूद की कहते हैं ग्रहे नक्षत्रे प्रत्रिये जरने पहाड समुद्र ये एक दुनिया है एक दूसरी दुनिया है वो बनस्पती जगत की है गास के तीन के से लेकर के विराट वटवरक्षों तक एक उसकी दुनिया है एक प्राणियों की दुनिया है, पक्षी है, पशू है, उसकी एक दुनिया है, और चोथी, हम सब मनुश्य, यह मानों की दुनिया है। यह जो चारो प्रकार की दुनिया स्रश्टी में है, इसमें जो तीन दुनिया है, समुत्रों, पहाडों, बृत्वी, गरह रक्षत्रों की दुनिया, वनस्तती जगत की दुनिया और प्राणी जगत की दुनिया, ये तीन के बारे में भगवार ने ऐसा किया है कि ये स्वतंत्र नहीं है ये प्रकर्ति की मर्याना में बंदे हुए है वो मर्याना तोड़ते नहीं है तोड़ सकते भी नहीं है वो उसी में जीते हैं गाय के बच्चे के चलने के लिए प्रकर्ति ने जो मर्या दखी है वो उसको उलड़ नहीं सकता बोलने के लिए बोली के लिए जिस पशुपक्षी को जो बोली दी है बगवान ने उससे भिन बोली हो बोल नहीं सकता तो ये तीनों दुनिया जो हैं, ये तीनों दुनिया प्रकर्ति की मरिया का लांगती नहीं है, इसलिए प्रकर्ति का वो नुक्सान भी नहीं कर सकती है लेकने जो चोथी दुनिया है मानाव की इस मानाव को भगवान ने दो विशेस्ताइं दी एक यह सोतंत्र है इसके लिए हमारे शास्त्रों में वर्णन आता है कि उसको मुक्त इच्छा शक्ति दी है वो मुक्त है वो चाहे तो देवता बनने के लिए भी जा सकता है वो चाहे तो दानव बनने के लिए भी जा सकता है सोतंत्र है और दूसरा उसको विश्रेशन करने वाली बुद्धी दिये वो बुद्धी का उपयोग बुरे के लिए भी कर सकता है अच्छे के लिए भी कर सकता है तो मरियादा के प्रकर्वी की मरियादा के परे जाना है जैसे गाय का बच्चा पेदा होते ही चलता है मानव का बच्चा चलना तो छोड़ो पढ़ा रेता है खाली लेकिन मानव ने अपनी बुद्धी से अपनी स्वतंत्र इच्छा शक्ति से कल्पनाओं से ऐसी ऐसी चीजह इजाद की कि वो केवल धर्थी पही नहीं तो पानी के अंदर और आकाश में सब तरफ दोड़ता है कोयर का बच्चा कव्य की बोली नहीं बोल सकता कर सकती लेकिन यह मनुष्य जिसको परणा और ह रोना आता था यह भी हासना वी नहीं आता था बोलना तो दूर की बात है वह मानव धिरे धिरे इतनी वाशाओं का अविश्कार करता है, इतने ही नहीं, तो आपने कहीं आत्मी ऐसे देखे होंगे, कि जो हर प्रकार के पशुपक्षी की आवाज गले से निकान लेते हैं, मेरे एक आत्मी ऐसा देगा था, वो अपने गले से हर प्रकार के वात्य संग वोकल भी गाता था और इंस्टुमेंटल भी गाता था गले से यह किसे संभो हुआ कि मर्यादा के परे जाने की सामत है और इसलिए जब हम केते हैं कि इस दुनिया में कुछ संकट खड़े हो रहे हैं समस्या खड़ी हो रही कि उसका कारण को ने यह तीन सरश्टी में कोई कार विश्व में यह तु आदुनिये विश्व में स्मस्या शारी मर्यादा में चलती हैं भी समस्या की जड़ यह अंपसु कि इसलिए विश्व में समस्याथ कि हैं उसकी जड़ में को वनुश्य और भिन। विन्न प्रकार की समस्याओं का समाधान भी अगर होता है, तो उसके जड़ में कोन है? वो है मनुष्य है। और इसलिए प्राचीन काल से हमारे पुपोचों ने कहा, कि यह जो मानव है, मनुष्य है, यह विक्सित हो। इसके विचार विक्सित हूँ, इसका रदव सम्मे दशीर हो। और इस नाते से हमारे यह यहां पर यह कहा गया, कि यह जो सारे विश्व के अंदर, मनुष्य को संस्कारी बनाना इस मनुष्य को समवेधन शीरje मनना इस मनुष्य को व्यापक बनाना, सरेष्ट बनाना यह एक आधार भूत काम माना गया और इसकी प्रक्रिया का जो प्रालम होता है इस रश्टी की रचना में तो उसकी जो पिल्पनिल आधार भूद पहली ही काई है जैसे आज कर एक शंद प्रयुग चलता है Building block कोई मकान बनता है तो उसकी जो आधार भूद ही काई है हीइट तो ये जो सारी सरष्टी है इसका building block क्या है तो हमारे पुरुजों ने कहा इसके बाद की जितनी भी कई है, यह सब इसके जोड से बनी है, और इसलिए अपनिया जो प्राचीनतन ज्ञान राशी है, वेद, तो अथरो वेद के अंदर एक सुक्त है, विराठ सुक्त कहते हैं उसको, उसमें हो कहते हैं कि वह तत्व अपने को व्यक्त करता है, मैनिफेस्ट करता है, तो सबसे पहला जो मैनिफेस्ट अशेन है, वो है परिवार है, वो मंत्र कहता है, सा उतक्रामत, सा गारबत ये रकामत, वो उतक्रामत हुआ, एक जो है, अनेक हुआ, तो सबसे पहले ही कही कु आगे की सारे रचनाएं इससे बनी और ये जो पुटुम नाम की इकाई बनी इसका आधार जो था वो जितने लोग हैं वो सब एक दूसरे के साथ आत्मीता से जुड़े हुए एक दूसरे के पूरक एक दूसरे को सयोग करने वाले तब ही परिवार रनता है और इसलिए आगे की जो रचनाएं बड़ी रचनाएं इस रश्टी में बनी तो हमारे यह जो परिवार भाव है ये इसको आधारूत मना गया और इसलिए ये जो परिवार भावे इसको विक्सित करते हुए हर रचनागों देखने का भारत ने एक दृष्टी दी और केवल दृष्टी ने दी अपने जीमत में विवार से बताया और इसलिए आप देखेंगे विचार करेंगे कि हमारे यह हर चीज को उसी दृष्टी कोन से डेवलब किया तो मेरा परिवार है तो मेरे माता है पिता है भाई है बहन है यह मेरा परिवार हो गया फिर इस परिवार को व्यापक किया तो फिर कॉंसेप्ट आया संयुक्त परिवार तो फिर मेरे काका है काकी है मामा है मामी है मोसा है मोसी है ननन्द है जेट है देवर है और आगे बढ परिवार परिवार उसके संग्याओं के आप देखेंगे पूराने समय में कोई बड़ा धणी परिवार है वहां कोई है तो लक्षमी है कोई नोकर नी तो छोटे बच्चे को बताएंगे लक्षमी जादी है रामू नाम का नोकर है तो गहेंगे रामू दादा है परिवार की संग्याओं से जुड़ा उसको फिर व्यापकुल बना रगुखुल रीत आपस के संबंद कैसे होने चाहिए, तो प्राचीन काल से अपने ग्रत्थ होने हैं, तो में जो उद्गोश रहा, जिसका हम बार-बार उच्छारन करते हैं, कि वसुधायव कुटुम बकन का वाँपा, वसुधा भी कुटुम है, ये परिवार भाव, फिर केवल मानव समाज की रचना होता की नहीं, तो जो बाकी स्रश्टिया मैंने कही, प्राणी जगत है, तो वहाँ भी पारिवारिक संग्याएं दी गई, बिल्ली मौसी बन गई, गाय माता हो गई, तुलसी माता हो गई, और इतने ही नहीं, तो फिर ये जो जिसको जड़ सरश्टि केते हैं, उसके साथ भी जो संबंद जोड़े ले, वो भी पारिवारी थे, चन्दा मामा हो गया, स इन नदियों के किनारे सब्यताएं विक्सित हुई, वे कलकल बैती नदियां जो हैं, काका कानेलकर ने हमके लिए लिखा, ये जितनी नदियां हैं, ये सब लोक माता हैं, और फिर सारी सरश्टि जिन चीजों के जोड़ से बनी हैं, जो पंच माह भूत हम केते हैं, आकाश ह पाई हुए है अकनि है, जल है, पर्त्वी है, इनके साथ मेरे संबंद क्या हैं, इसको माहानयोगी भरतरी जिनके बहुत प्रसित हैं तीर शतक हैं, निती शतक, शंगार शतक और वैरा के शतक, तो वैरा के शतक के अंत में, आखिर में, इन पच्च माह बुतों के साथ मेरे क्या संबन्दे उसको बताते हुए भरतरी जो कहते हैं, महा भी पारिवरिक संग्याए हैं। वो कहते हैं, माता मेदनी तात मारूत, सखे तेज सुबंधो जला, भ्रातर व्योम निवत्थ एव भवताम अंत्य प्रणमान जली। माता मेदनी प्रत्वी मेरी माँ है, तात मारूत है, भायू जो है यह पिता है, सखे तेज है, जो अगनी है वह सखा है, वित्र है, सुबंधो जला, जो जल है वह सखे संबंधी है, भ्रातर व्योम है, जो आकाश है वह भाई है। इन संब्धों से मैं इनसे निबत्य हूं जुड़ा हुआ हूं। और इस नाते इस संफूर्ण सुष्टी के साथ पारिवारिक संग्याओं से संब्ध करने से हमारा वेवियर, हमारा वेवार उनके प्रती उस प्रकार से हुना, यह इस नाते से यह एक जो मैंने कहा कि यह जो संकल्पना की परिवार भावर है, उसको अगर हम समझते हैं। तो जिस प्रकार का एक स्वपन देखते हैं, जिस प्रकार के एक महनाव समाज का वो साह तक हो सकता है और इस दरिश्टी से जम करेंगे तो हमार यहां हर परिवार जो है, हर घर जो है, हर कुटुम जो है वो कुटुम खाली उसकी विचेस्ता है और इसलिए कहा कि कुटुम यह केवल रक्त संबंधों के कारण परिवार नहीं रहता है, भाव संबंधों के कारण नहीं रहता है एक भावनात्मक संबंध यह उसकी विशेस्ता है परिवार कुटुम यह यह कल, आज और कल इसका एक समन्व है भीता हुआ कल, हमारे दादा आज जो वरतमान में माता पिता है और आने वाला कल जो भावी पीड़ी है नहीं इसलिए मैंने कहा कि कल, आज और कल यह तीनों का यह एक समन्व है परिवार साथ कैसे रहते हैं हर व्यक्ति का सुभाव विन्ने, प्रकर्टी विन्ने सुभाव विन्नता, प्रकर्टी विन्नता यह लेकिन आपस में विवार और संगर्ष का कारण न बनकर एक दूसरे के पूरत यह क्यों बनते हैं तो विविन्न, सुभाव गुण दर्मों के लोगों की यह समन्व है भूमी है परस्पत समन्व है से परिवार हमारिया पर यह आत्पिता, सम्मान और श्रद्धा के साथ जीवन, जीने का एक केंडर है चाहे दुरबल हो, चाहे सक्षम हो, चाहे गुणहीन हो, चाहे गुणमान हो वे सभी सत्कार के साथ, सद्धा के साथ, आत्मीता के साथ जीवन जी सकें इसका आश्रे स्थले परिवार, इसलिए प्राचिन काल में हमारे यहाद निराशित घरों की जरूत नहीं थी, अनाथालयों की आवशक्ता नहीं थी, व्रद्धा श्रबों की जरूत नहीं थी, चाहे विकलांग बच्चा हो, चाहे व्रद्धवित्पी हो, वो पुरी आत्मीता और सम्मान के साथ जीने का आधार हर घर था, और इसनाते से यह जो यह जब ख्षरण आता है, तब फिर कृत्रिम विवस्थाएं बनानी पड़ती है, दिर्वा करने के लिए, और इसनाते से हमारे पूर्वजोने यह जो कुटुंग है, यह जो परिवार है, इस परिवार को ही ऐसा बनाया जाए, कि जितनी ही आगे की कल्पना हैं, और एक ही वाक्य में अगर कहना हो तो हमारियां कहते हैं, कि मनुष्य का विकास होने क्या, कि मनुष्य स्वा से, स्वार्थ से आगे बढ़कर परमार्थ की तरफ विचार करने लगे, तो एक शब्द में हम कह सकते हैं, कि मनुष्य के में से हम की और विकास करने का, और उसको अगर शास्त्री रूप में कहना हो, तो अहम से लेकर के ब्रह्म तक की जो यात्रा है, नर से नाराण होने की जो यात्रा है, जीवात्मा के परमात्मा होने की जो यात्रा है, उसका प्रथम सोपान, विकास का प्रथम सोपान परिवार है, बच्चा परिवार के अंदर ही, छोटा बच्चा देखेंगे कि एक्दम परम स्वार्थ ही रेता है, मेरा खेलोना मेरा है दूसरा नहीं लेना जीए लेकिन धीरे धीरे परिवार का वातन मिक्सित करता है ये तेरे भाई है ये तेरे भेन है उसकी आत्मीता का दाइरा स्वसे निकल कर भाई भेन माता पिता तक जाता है इस तरह से प्रक्रिया आगे बढ़ती है और इसलिए कहा कि मानव के विकास का यह एक प्रथम सोपान है। इस सद्रश्टी से और इसको व्यवार में कर लाना है। तो हमारे यहां पर कहा गया कि दो चीजे हैं जिसके बारा यह संभव हो सकता है। एक सबसे पहले मनुष्य जो है वह भावनात्मक द्रश्टी से और विचारों की द्रश्टी से इस प्रकार का बनना चाहिए। यह तब संभव है कि जब मेरी सम्मेदन शीलता बढ़ेगी मेरे विचार के डाइरे के अपने बन्दमे में मेरे अलवा स्वर्ष्टी को जितना अधीक लूँगा उतने प्रमाना के अंतर में उदार बनूँगा। यह जिससे संभव है उसको कहा गया हमारी आपर संसकार। तो कहते हैं कि संसकार क्या है तो जिन क्रियाओं के द्वारा जिन पत्तियों के द्वारा कोई भी पदार्थ या व्यक्ति योग्य बनता है। यह संसकार है। और इसलिए हमारे आपर घर घर के अंदर कहा गया कि मनुष्य को इच्छा तो है हमारी कि मानव देव बने। लेकिन क्यों क्यों क्योंकि मानव का सहज सुभाव है स्वकेंद्रित रेना अपने आप इसको ले जाना है तो संसकार है। और इसलिए फिर अमारे यह प्राचिन काल से प्रंपरा रही घरोगर के अंदर सोला संसकार की बतार है। तो एक विशे है संसकार जो भावना से और विचार से हमको यह करता है। लेकिन केवल भावना और विचार ही परियाथ नहीं है। वो क्रिया में आना चाहिए। वो व्यवार में आना चाहिए। वो हमारे आचार में आना चाहिए। महां भी ज़रूरी है। इसलिए हमारी आपर केते थे कि जो शुद्धी होना चाहिए तो तीन प्रकार की शुद्धी होना चाहिए जीवाई में तो एक केते थे भाव शुद्धी हमारी जो भावना है वो शुद्ध होना चाहिए अगर भावनाओं में हम द्वेश रखते हैं, किसी के प्रती बुरा सोचते हैं, तो फिर वैसा बनता आत्मी अपनिये कैते हैं नहीं वो, भगवान का तुलसिदाजी रामाण में जो वरणन करते रहे हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत तेखी तिंतेशी राम तो वह है, लेकिन किसी ने उसको पुतर रुक में देखा, किसी ने उसको पती के रुक में देखा, किसी ने उसको दुष्मन के रुक में देखा, किसी ने उसको उपितर के रुक में देखा, वो तो यह की है, लेकर नंतर कहा पड़ा वो बढ़ा, तो कहा है व भावा सुठी मैं बढ़ता है व जलिए का विचार सुठी और तीसरे व खाकर को कृ्या सथिभी परखरी, तो यह जो भाव मुचार सुठी और विचार सुठी यह जो प्रक्रियाई है सनस्कार के द्वारा और ये जो क्रिया में आचार में आना उसको का यग्य के द्वारा और इसलिए हमारा सारा जो डाचा घड़ा हुआ किसी जमना आज भी कहते हैं जो लोग याद करते हैं कि भाई भारत के लोगों का समाज का जो जीवन है दो अनुभोग दुनिया करती है इस दुनिया में इसलाम मतानियाई प्रबल बने है और दुनिया में फेले तो उसका भी दुनिया को अनुभोग है योरोप की ताकतें प्रबल हुई और वो भी दुनिया में फेली उसका भी दुनिया को अनुभोग है दोनों अनुभोग क्या है तो एक ही प्रकार का अनववे सब तरफ कि रूट पार्ट होई कालोनिया बनाई शोषण किया यही किया लेकिन इन लोगों के उठने के पहले हजारों साल भारत के लोग भी सारे विश्व में गए लेकिन उसका अनवव क्या है तो लोग केते हैं कि उसका अनवव है कि कहीं पर भी उन्होंने विराश नी किया जो जहां था उसको वहां से उपर उठाया जिनको खेती नहीं आती थी उनको खेती सिखाई जहां पर शिक्षा नहीं थी वहां पर शिक्षा दी जहां पर सांसकतिक जीवन मुले नहीं थे वादी इसलिए आज भी दुनिया के बिन्द बिन्द देशों के अंदर भारत के प्रती, जो पुराना विवार ना उसके प्रती है का आदर का भाव है। इसलिए संसकार और यग्य यह दो आधार भूत इसके इस्तंबर है। इस दरश्टी से जब हम विचार करते हैं तो यह जो यग्य है, यग्य केते हैं हमारे दमाग में एक चित्र उपर आता है। कोई यग्य की वेदी है, उसमें अगनी जल रही है, कुछ मंत्र पड़े जा रहे हैं, उसमें कुछ आहूतिय दी जा रही है। लेकिन हमारे यह यग्य शब्त जो है, यह बहुत व्यापक अर्थ में प्रयक्तुआ है। यह जो यग्य वेदी में अगनी के अंदर यग्य करते हैं, यह उसका एक रूप है। लेकिन यग्य मतलब उतने ही महत्र नहीं है। उसका जो आधार है। तो यग्य में एक मिशेष बात हैं, कि जब आउति भी देता दो आप कभी-कभी सुनते होंगे, जबने की आउति वह पो आउति देता लिए यसे अग्नी वह आउति दी इंद्राय स्वाह अगर कहेंगे तो इदम इंद्राय इदन्य अमा राष्ट्राई स्वहार अनने कहा, इध्म राष्ट्राई इधन न मौर्ण गुरुजी का एक फोटो अनने आसने उस य polygon परंपरा है तो य जो था वास्तो मैं यह कर्दव्य कर्म कर्तव्य कर्म के रूप में यग्य था भगवान कर्ष्ण ने और बहुत अच्छे डंग से सारा विशे जो है यह भगवत गीता में समझाया है भगवान पहला करते हैं कि सारी दुनिया क्या है कैसे बनी कि और गाद सरस्ति गार्थ ठीस्तों किसहा यःज्ट स्हज्ण प्रजाश्गवार्वाज अजित विदीं कि समाच ख Kollegin 107 टो में अपनने करत और करम के साथ मैं यह प्रजा जो है यहाँ इसलिए हरेक के अपने अपने कर्तविय कर्म यहाँ यक्य के रूप में कहा गया फिर दूसरी बात कही है ही कि सारा जगत जो है वह यग्यमई ही है गीता में एक साइकल का वरडन करते हैं भगवान अन्ना द्वन्ति भूतानी मनुष्य उत्पन क्यों होता है माता पिता के संसर्ग से और वो किसली होता है अन्न के कारण से तो भूत की उत्पति अन्न के कारण से अन्ना भूति भूतानी परजन्याद अन्न संभवा वर्षा से अन्न उत्पन होता है यक्या मुझख बाती प्रजन्रनwo यक्य से, यक्या कर्म संवुद्अत बसक्राम्न कर्म प्रह्म से होता है कर्म प्रह्मोत बहवं पृतेकि ब्रह्मा क्षर संवुद्भवं और अखिर nelet पिर कहा तस्मात सर्व गतम ब्रह्म नित्यम यक्य प्रतिष्ठितम। यह जो सर्व व्यापक ब्रह्मय यह भी नित्य रुप से यक्य में प्रतिष्ठित है। संपूर्ण सर्ष्ठि का आप साइकल अगर देखेंगे तो इसी में से है वो एक दूसरे का निर्भरता है एक दूसरे के पुश्ण उसी से दुनिया चल रहे है। उसको ब्रेक कर दो आप वनस्पती जगत कार्बन डैक्सेट छोड़ता है अक्सिजन लेता है प्राणी जगत होने लगती हैं। इसने का आ कि ये की जो हाई है सर्फ और फिर दूसरी बात एसके अंदर आते कर कहीं कहीं है की ये जो ये क्या भावना से किया हुआ कर्म जो है ये बन्दन का का वे वननत है। जैसे हम कहते हैं कि भी स्वार्त से किया हुआ कर्म हमको बंदन में डालता है परमार्त से किया हुआ काम जो है या हमको देवत्व की और ले जाता है बुक्ती की और ले जाता है एक अंगरेजी में एक सूत्र कहते हैं कि भी देवत्व सभी चाहते हैं तो इसका उपकरव किया तो गणित की भाशा में उसने एक सूतर होताया बोले नान सेल्फ अपान सेल्फ इस उकल टू डिविनिटी निस्वार्थ था बटे स्वार्थ बराबर देवत्वर पर होगा कैसे तो बोले इंक्रीज दी नियूमरेटर जो नान सेल्फ है निस्वार्थ इसको इंक्रीज करो और डिक्रीज दी नियूमरेटर और जो स्वार्थ है में पने अपना इसको थोड़ा रिडूस करो यह दो चीज करोगे तो यू रीच दिविनिटी आप जोए देवत्व के इंक्रेक पूंच जाएंगे यह जो प्रक्रिया है तो इसलिए कहाँ भगवान के तेहीं आप वाद यक्यार्थाद कर्मणो अन्यत्र लोको यम कर्म बंदद यक्य भाव से जो भी कर्मा आप करते हैं वो मुक्ति का कारण है और उससे भिन केवल स्वार्थ के लिए किया हुआ है वो बंदन का कारण है और इसलिए वो केते हैं अर्जन को कि इसलिए यक्यार्थाद कर्मणो ये लोको यम कर्मपत्ना तो इसको सबज कर तूं अपने जीवन के अंदर व्यभार करो अप यक्यों के बहुत सारे नाम आते हैं अपने प्राचे इंखाल के इंतर ये जो मैंने कहां आउती वाले यग्या हैं उसके भी आने को वरनन हम लोग बढ़ते हैं युदिष्टिन ने राजसु यग्या राम ने भी राजसु यग्या तो राजसु यग्या अटा नची केता यम की कता जो हम पढ़ते हैं तु वाजसने यक्या है, अश्वबेव हैं, फिर पुत्र कामेश्टी हैं, अएक प्रकार के हैं, शोरोत ही यक्या हैं, सोम ही यक्या हैं, बहुत Automate यक्या हैं, लेकिन जिसके हमको आज मुख्यरुप से जो अपना विशय है वह यह पंचे यक्या हैं, है कि यह बना किसी उसके इंद्धाओ के यह प्रत्य Givens के करने का कि अईमानिता है say です Het डिहां कौन लीजिए हर लिए अगर परिवार अगर यह पंच्छ सका है तो जो हम एक सुन्दर समन व्यक्त, समुरत, सरश्टी की कल्पना करते हैं, वो साकार हो सकता है और एक विशेश बात है, यह जितने मैंने पहले यक्य के नाम लिए, उस अब यक्य शब्द है राजसोई यक्या, अच्छोमेग यक्या, शोदी यक्या वगिरा वगिरा लेकिन प्राचीन काल से यह जो हर घर के अंदर पाँच यक्या है, यह इनको यक्या नहीं कहा गया है, इनको कहा है महायक्या शत्पत ब्रह्मन नाम का ग्रंत है, जिसमें वो केते हैं, कि हर अक्रस्त को यह पंच महायक्या करना चाहिए वेदिक प्रंपरा में अपना एक तैतरी आरेंडेक नाम का ग्रंत है, वो केता है, यह निध्य पंच महायक्या अजास्त्र रूप से बढ़ते जा रहे हैं यह पंच महायक्या क्या है, तो एक कहा गया ब्रह्म यक्या, दूसरा कहा गया देव यक्या, तीसरा कहा गया पित्र यक्या, चोथा कहा गया नर यक्या, और पांचवा कहा गया भूत यक्या, यह पांच यक्या हर ग्रहस्त को करना चाहिए, यह महायक्या है, एक और विशेस्ता है इसके अंदर, इसके पहले मैंने जो भी यक्या कहे, तो चाहे राजसोई यक्या हो, चाहे अशोमेग हो, बाजसने हो, पुत्रिष्टिये, दशर्थ ने पुत्रिष्टिये के किया था, तरह तरह के, संपत्य प्राप्त करने के लिए, स्वर्ग प्राप्त करने के लिए, संबंद ठीक करन के लिए अनेक प्रकार के यज्ञ्य हैं, लेकिन सब य्ज्ञ्यों में क्या है उसमें कुछ न कुछ कामनाए है, कुछ नangen इस्चाएं है, लेकिन ये जो पंच न कोंद आजग्य को करने वाला है वह स्वयम के लिए कुछ नहीं है उसमें यह जितने भी संपादन करता है यह इसके लिए जो भी क्रिया करता है उसमें स्वयम के लिए नहीं है इसमें स्वयम के अतिरिक्त में दूसरे के लिए कि क्या कर सकता हूं वो है इसके दर जो हमारे जाने मितलब ऑर जब Vegten करते भी हम कहेंगे तब सुवा का नहीं है का तर ने मतलब दूसरे के मुझे उसके लिए क्या करना है पिता के कंप पूतर के कंप किसी के भी कपने कंप मीशना किक पृति करती है तब वह निश्वारत इता की अर्च waar है और इसलिए ये जो कहा गया कि यग्य कर्म ये गर्तव्य कर्म है ये पंचमाय की जो है तो इसकी दृष्टी से कहा गया और और भी एक अभर पूर्व जोने एक और विशेस्ता इसके सांथ में जूड़ी कि कहीं बार ऐसा होता है नहीं कि जब मैं कुछ ऐसा लोग कल्यान के लिए कुछ करता हूं तो मेरे मन में अंकार आ सकता है कि मैं उकार कर रहा हूं ३ुॐ।ॗ।॥। worship आपदान दे रहा हूं।६। ।। टि भी कृनिस दें।। peux भी पतन सकतु लुए। तो आप ऑगर यह is here, कोई एहसान करते हैं २। इसके उपकयर सकते न.. ।॥ तो कहा गया हैaaaa कि आप मैं किसी से कोगता पहस देता हु, तो रिण चुकाना यह मेरा दाइत हुए और रिण जब चुकाते हैं तो उसमें कोई अंकार, कोई यह भाव नहीं देता है यह तो एक दृष्टी से अपना एक कर्तकिता का ग्यापन देता है कि भई इसलिए अवानिया पर गाग है कि रिणों से मुक्ती हर व्यक्ति को अपने जीवन पे करना चाहिए तो तीन रिण तो पुराने कहें गएं, पुराने समय में शास्तिरों में मिलते हैं एक पेते हैं कि manushya जो अप जन्म लेता है तो उसके साथ तीन रिण उसके साथ जुड़ें दुडएते है एक है देव रिण बिन बिन देव शक्तियां है एक देव रिण रिण एक है पिटर रिण और एक है विशी रिण मैं इससे में आधुनिक समय के अंदर एक दो रिड मेंने और जोड़ें इसके साथ हम अकेले में रेते हैं या हमारा जो परिवार है वो भी ये अकेला ने रेता है हम एक सम्मू में रेते हैं समाज में रेते हैं इसलिए एक रिड हमारे उपर है समाज का रिड समाज रिड है और दूसरा है हम जो जीते हैं तो आखिरे जल, वाईू थल, कंद, मूल, अन सब चीजों के बारा तो इनके बाए हमारा अस्तित्व है इसको हम कहते है सरस्स्टी और इसलिए सरस्टी का भी रिण है हमारे उपर इसलिए ये देवरिण है, वित्ररिण है, रिशीरिण है, समाजरि और सरिष्टिकारिण है. ये जो पंचरिण है, इनसे मुक्त होने का प्रेद्न करना यहे पंच महायक्य. ये पंच महायक्यूं के बारा हम इन रिडों से उबरेना. एक और बात इसमें आज के समय में विचार करनी है कि हमारी जो संस्कृति है उसको हम कहते हैं सनातन है सनातन ही ने किया तो सनातन की एक परिवाशा करते हैं कि सनातन का मतलब है चिरपुरातन निध्यनूतन प्राचीन से प्राचीन अगर विचार करोगे तो वो मिलेगा और नए से नया नूतन का विचार करोगे तो वर्तमान में भी प्रासंगिक है तो हमारी इसलिए हमारी हैं कहते हैं सनातन धर्व, सनातन संस्कृति, सनातन परंपरा और जब सनातन है तो क्या होगा कि संग्याएं तो पुरानी रहेंगी लेकिन इंटर्प्रेशन्स नहीं रहेंगे यग्य शक्त तो पुराना रहेगा लेकिन यग्य परफार्म करना उसमें नहीं कीज़ें जुड़ती चली जाएंगी और यह होता ही है कुछ चीज़ें शाष्वत रहती है कुछ चीज़ें बदलती है रामकर्ष्ण मिशन के बहुत बुड़े संग्याशी हुए स्वामी रंगना थानांजी तो भारत के दर्शन, संस्कृति, परंपरा उस पर बहुत अच्छे व्याख्या कारते है तो उनके जो भाष्णों का संकलन छपा क्योंकि कुछ चीज़ें तो शाष्वत है अपनिशत उस काल से आज तक सारे विश्व को प्रेरना दे रहे है वो शाष्वत है लेकि निस्वर्दियां तो बदलती रहती आचार व्यवार, वेश, भुशा, खान, पान, वियत, परिस्तिती के अनुसार परिवर्दित होते रहते हैं तो उसका जो शीर्शक रखा उनके जो संकलन का उसका नाम था इटर्नल वेल्यूज इने चेंजिंग सोसाइटी परिवर्दन शील समाज के लिए शाष्वत जीवन मुल्यूज समाज परिवर्दित होता है तकनिकी बदलती है, जीवन शेली बदलती है, परिस्तितियां बदलती है उस बदलते हुए सामाजिक परिवेश के अंदर जो शाश्वत जीवन मुले शाश्वत परंपरा हैं उनको व्याख्याइद करके व्याभार में लाना इसी द्रश्टी से यह यह जो संस्कार और पंच महायग्यों की जो प्राचीन शाश्वत परंपरा है वर्तमान यूग के अंदर एक तरह से उसको प्रचारित, प्रसारित और जीवन के व्याभार में लाने की द्रश्टी से आज विचार करने की आमशकता है इस द्रश्टी से हम और यह जो हरेट यग्य है उसका आज के परिपरेक्ष में विचार करना तो जब हम सब कुटुम प्रभोधन के कारे करता है तो इस द्रश्टी से इनके बारे में हम तुड़ा एक मिचार्ट आने वाले समय के अंदर इसको हम को देना और यह एक प्रतिकात्मक जब बन जाता है कि वही यह पंच रिण है और यह पंच महायग्य है और यह हरे को अपने यहाँ पर इनको करना है इसकी द्रश्टी से और करनी जब जिन्तनम करेंगे तो अनेको बाते हो सकती है कुछ प्रतिकात्मक रूप में कुछ बाते आपके सामने इसकी में रखता हूँ यह जो प्रह्मयग्य है प्राजेक काल में शायद इसको केवल ध्यान या मैं दे नहीं, मैं चैतन्य हूँ, मैं आत्मतत हूँ तो उसकी द्रश्टी से यह ब्रह्मयग्य का विधान था इसको हम तोड़ा विस्तारित कर सकते हैं आज के समय के अंदर क्योंकि हरे का मिचार करते समय घर के अंदर भी करना है और समाज में उसका प्रसारण भी करना है तो हमको पारिवारिक द्रश्टी से भी उसका निर्वा करना है और सामाजिक द्रश्टी से भी उसको विस्तारित करना है यह दोनों द्रश्टी से इसका विचार करना है तो प्रह्म यर्ग्य के द्वारा हम एक अरिन जो है रिशी रिन इस रिशी रिन से हम मुक्त हो सकते हैं एक तो जैसे कहा कि जीवन के अंदर जो है मनुष्य दोड़ा रहता है नहीं तो आज कलके दें कुछ समय शान्त थोड़ा बेठो कुछ समय अपने आप से जुड़ने का प्रहतने करो अंदर की तरफ कुछ देखने का प्रहतने करो एक विशय है लेकिन साथ साथ यह जो सारा रिशी रिन है तो जो साश्वत विचार है हमारे यह जो हमारे शाश्वत विचारें शाश्वत विचारों को आने वाली प्रीडी के अंदर सम्प्रेशित करना तो गर में हमारे बच्चे हैं तो इनको जो है वो जो हमारे आधार भूत ग्रंथ हैं हर गर के अंदर हमारे शाश्वत आधार भूत ग्रंथ उपलग्त बना चाहिए एक ही प्रकार दिरूर नहीं है जिसकी जैसी श्रत्तार उची है तो वेड है उपरिशत है रामाइड है महाभारत है जैन समाज के बंदू होंगे तो उनका जो मुल गरंथ है तत्वार तसूत्र बक्तामबर वो रखें बहुत तर कम से कम धम्मपद सिख्क बंदू में तो गरंथ साप रहेगा लेकिन हर घर के अंदर अभी एक सर्वे हुआ बीच में उडिसा के अंदर घर-घर का जब सर्वे हुआ आश्चे न लगा कि हजार घर देखिया हूंगे तो धाइसों से जाना घर ऐसे मिले जिस घर के अंदर एग भी दार में गरंथ नहीं है तो हम कहेंगे कि सनातन काल से जो प्रेरना देता रहा लेकिन तो अर्जगी द्रंतरेना आने वाली नई पीड़ी है कुछ परंपरा डालना ऐसी कि अपने जो नई पीड़ी है वो धीरे धीरे उसको कुछ जानें नाकफूर में वड़ने करजी करके हैं तो उनकी बभु जो है उनका पोता है तो वो मानों बाहार है तो वो वाटसेप पर प्रती दिन भगवद गीता का एक श्लोग उसको बेचती आगले दिन फिर उसको पुछेंगे कि जहां तुमने यह किया फिर दूसरा फिर तीसरा अभी अपने स्वसरकारिवार मदमोन बेतिया उनके पिता बभरोजी बेतिया अभी शान्त हो गई हर चातुर मास के अंदर परिवार के और अपने असपा सब लोगों को ला करके जो अपने शाष्वत ए ग्रंते धार में ग्रंत इनका वाचत व्याख्या इसकी प्रिक्रियां करते हैं तो एक इसकी द्रश्टी से विचार करना तो सत्साहित्य जो है वह घरगर के अंदर जाएं और हम एक द्रश्टी से इसका युगान फूल इसकी व्याख्या की क्रिश्टी से बच्चों में यूकों में कोई लिख सकता है तो लेखन के रूप में कोई बोल सकता है तो भाशन के रूप में व्यापक बनना है मनुश्य को तो जीवन के दोश है यह तुरना चाहिए हम केते हैं परमात्मा सब के अंदर हैं लेकिन असपरश्यता का भाव बना हुआ है किसी जमाने में तो जाती की असपरश्यता थी दीरे दीरे अब यह नहीं होने लगा कि व्यावसाई के भी अंदर उचे नीचे हो गए मेरे पिता का नाई का काम है और मैं M.S.C. हो गया तो नाई का काम मुझे छोटा लगने लगता है धंदे भी छोटे बड़े हो गए तो यह तो कोई ब्रह्म के वर ले जाने का मारण नहीं हूआ इसलिए यह दोशों का परिमार्जन है इसकी दृष्टी से भी चिंतन यानि सथ संसकार इसलिए हमारे आपनी जो संसकार का वरणन किया गया था उसके बारे में कहा गया कि दोश अपनयन जो दोश है वो निकलना और गुणा धानम जो गुण है वो आना यह जो प्रक्रिया है तो इसके प्रष्टी से छोटी-छोटी चेश्टा हैं हमने करना इसका अगर हम थोड़ा विचार गाते हैं तो यह वर्तमान युग के अंदर यह जो ब्रह्मयक्य है शीर्षय के ब्रह्मयक्य है वलकिन उसके अंतरगत इसको हम लेते हैं तो एक हम दिखेंगे कि एक प्रकार का एक परिवर्तन हम को आने वाले समय के अंतर दिखाई ले सकता है दूसरा जो है, वह है पित्र रिन तो उसके लिए का आगए पित्र ही अक्या साधन तो हमारी दान्ना क्या परंपरा गात रुप से पित्र पित्र यहने जो जिवंगत हो गए और उसके लिए अपने समाज जिवन के अदर एक शाध्य भी परंपरा एक शाद्ध पक्षा आता है, उसमें हम पूर्वजों का इस्मरण करते हैं, ये तो एक एक भागे, लेकिन जैसे मैंने का युगान अकुल परिवरता है, जब पित्र हम केते हैं, पूर्वज हम केते हैं, तो फिर हम उसको व्यापक एक अर्थ दे वह अर्थ मांग सुने के अ माता, पिता और दादा, जितने भी पूर्वज हो गए हो भी है, हम उसको और भी व्यापक कर सकते हैं, कि केवल हमारे ही पूर्वज नहीं, तो समाज में जो भी इस रेष्ट माँ पूरुश हो गए हैं, ये सभी हमारे पूर्वज हो गए हैं, तो पित्र रेड़ की मुक्त पर वार थी हमारी आपर, कि हमारी आपर केते थे ने कि भाई साथ पीडी, साथ पीडी, इसकी चर्चान चलती है, आजकल तो इतना छोड़ा परिवार हो गया, नुकलियर फेमेली, कि पिता के अलावा तो कुछ देखा ही नहीं देता है, दादा भी बड़ा मुश्किल रहता ह कि हमारी आपर केते थे साथ पीडी, और साथ पीडी के विल केते ही नहीं थे, तो हर जनरेशन कम से कम अपनी साथ पीडी तो याद रखे, मेरा जनम में गुजराग में हुआ, मैं छोटा था, हमारा गर में परंपरा थी, मैं जब छोटा था, जब मुझको सिखाया, आज, वह आज तक मुझे याद है, तरह-तर के तरीके होते थे, कि थोटी सी नामों की कविळ यसी पना, हो अब वच्यों को याद कराते थे हम लोगों को, उदाने के लिए मेरा नाम सुरेश है ke रखे, याद कराते थे हमको, सुरेश-चंद्र-जें तिला, जें तिला, रण-छ अब जêठा कहा chez शहेंब फि acronyam यंल याद होई एक युआरोप में बहुत प्रसिर्द उपन्यास हुआ रूट्स नाम से, अलेक सहेली नाम का लेकर था, अफरिका से किसी से मैं आये होंगे, अफरिकन काला अमेरिकन था हों, लेकिन हमा आये कहां से, हमारी जड़े कहां हैं, उसकी जिग्या सभी उसको, वो तो अधुनिक अमेरिका में पेदावाद, और खोसते खोसते, पूरवच करते करते, वो अफरिका के जिस देश के अंदर, जहां से वो रूट थी, और इस पूरी केसी यात्रा चली हमारे समाज की, उस पर उसने उपन्यास लिखा, उसका नाम लखा, रूट्स जड़े, बहुत पापुलर हुआ हो, उस पर एक फिल्म बनी, वो फिल्म बहुत व्या कि इतना अब उट्स जए, तो मेरे पूरवच को नहीं है, मुझ कोई नहीं पता है, तो अमरिका से वापस जब गुजरात आया, तो कहा कि पूरवच जानने का तरीका, आजकल तो अंभूल गये, लेकिन पहले परंपर है थी हर घर में, हर जगे, कहीं पढ़ना केते थे, कह पेदा होता हम इसी लिखते है, नजाने कितनी सदियों की पीडियों की जानकरी आपको मिल जाएगी, तो अपना पढ़ना को अने बारोट केते हैं गुजरात में, तो बारोट को डून के गया हूँ, बारोट ने उसको बेटा के गंटे बर के अंतर उसकी 30 पीडियां जो है को निकाल के लिखा दी है उसको, मैं वेरावन में गया था एक कारिकरता के घर में, तो महां देखा उन्होंने अपने घर में एक चित्र लगा रखा है, वंश वरक्ष, किनकर उनका, जड़े हैं, और लगबग, और अभी के जो जवान बच्चे थे, तो वो तो डालियां भ खाली उसमें से कुछ पूटा नहीं है, वाकि एक से दूसरा निकले हुए है, तो करेब करेब उसके अंदर 25 पीड़ी होगा, यहने हर नई पीड़ी उसको देख रही है, एक जगे स्कूलों में प्रतियोगिता कराई, कि सार पीड़ी के नाम बताना इसका प्रश्नावली ह होगा केने का तापरी है कि इसके साथ में जोड़ना, और फिर दीले दीले अमारा गाव है, हमारा शहर है, समाज है, इसमें जो अने को ऐसे सरेष्ट महापोश होए, उनके साथ में कहीड़ना, इस प्रकार की और एक प्रयोग जो है, यह हो सकते हैं, दूसरी जो बात है कि धीरे-धीरे नई जनरेशन के अंदर अपने जो बुजुर्ग हैं उन सब के प्रती एक आधर का उनके प्रती उसके भाव को उत्पन करने का उन प्रम्पुनाओं को निभाने का मैं बर्मा गया था मा एक परिवार में सयुक्त परिवार, चार पिड़ी परिवार एक साथ रहते हैं उनके पिता जी लगभग नो सार हो गया कोमा में थे लेकिन जितनी और आतमेता और सेवा भाव से उनकी सेवा होती थी कई परिवार दिखेंगे उस दुलना में आज हम देखेंगे कि नोईडा के अंदर जब हम सुनते हैं कि कमर्शिल ही वृताश्रम चालू हो गए पहले सेवा के लिए होते थे अब कमर्शिल होने लगे क्यों बच्चे अरब उसको फुरसत नहीं कमाने से तो तुम जब जिन्दगी केवल रोटी कपड़ा ही एकिया तो जब अफेक्षन केवल केंदरी दो जाता है तो जो परिस्तिती सामाजी कीवन में खड़ी होती है मैं कली ही लगना हो गया था महां विश्वई देले के वीसी तो मुंबई में मुल्टी नेशनल में काम करते थे अच्छी कभाई थी सब कुस था पिता जी पता रहागा कि कोई पतर आए होगा की ठीक है तो अभी कोई आज के नहीं है नहीं तो मुझे सामान लेने जाना पढ़ता है तेल लेने जाना vielleicht पत्र में उसना पड़ा की यार तो पितरियर की जब हम कहते हैं, तो घर के जो पुझवर के वो सम्मान के सांथ में, आदर के सांथ में, बाकी के सांथ में जी सकें, इसकी दृष्टी से कुछ परंपराय जो है, वो एक विक्सित करना, और कुछ जो हैं, वो अपनी यहां पर, छोटी-छोटी आदते डालने का प्रहते दाना, पुराने प्रसंग हम बहुत सुनते हैं, आशुतोर्श मुकर जी, हाईकोड के जस्ते, रोजाना मां के पेर दबाते थे, किसी समय में लाड करजन थे उसे वाइसराय, तो एक उसके लिए उनोंने उनको खाँ इंग्लेंट जाने के लिए, तो उनोंने कहा कि ठीक है, तो मा को पूछा उनोंने, मा की तेभी ठीक नी थे, तो बोले, तु पिटा इंग्लेंट जाएगा तो मेरी को जिंता करेगा, तो अशुतोर्श मुकर जी ने, वाइसराय को लिख दिया, कि मेरी मान आ के रही है, तो मेरी जाओंगा, तो लाड करजन ने उनको कहा कि उमा से को हो कि भारत का वाइसराय आदेश दे रहा है, तो अशुतोर्श मुकर जी ने कहा कि वाइसराय से बड़ा आदेश मेरी मेरी मा का है, नहीं गए हो, अपनी अभी सुप्रियम कोड के जज वे लाहोटी की, है छोटी थी बात, चीप चस्टीस की शपत लेने के बाद, उनकी वरत्यमा जोवा, शपत गरण शमारो में थी, वो शपत लेने के बाद नीचे उतरे, बाकी राष्पदी, प्रधान मंतरी, सबसे बाद में, सबसे पहले जाके उपनी वरत्यमा के पेर चुडिया, जो परंपराय ने थी, वो अरके अंदर परिवार की इस रेष्ट परंपराय डालना, और अगर परंपराय है तो उनका निर्वा करना, नाना जी देश्मुग ने प्रकल्प घड़ा किया, तीन द्यार्शो संस्तान में, उनके बन में आया था कि आईलवेत की रिसर्च का यहा कुछ बनना चाहिए, ज तो वरबल बाक्षीद हुई गेवल, जिसको अपन कहते हैं मोखिक, तो उन्होंने कहा कि ठीक है मैं पांच करूर रुपेस के लिए दूगा, लेकिन बात थी और योग ऐसा हुआ कि उसके एक कुछ दिन बाद में, जेर्टी टाटा की मत्ती हो गई, रधन टाटा मुख्या बने, उससे, तो उनकी विदी के अंदर नाना जी गयाते तब तो कुछ नहीं, लेकिन फिर एकात मेरे के बाद वो रधन टाटा से मिल ले गए, ये सोच करके कि, तो नाना जी ने जैसे ही बात चालू की, कि मेरे पांस कोई लिखित पर्मान तो नहीं किया, लेकिन मेरी जे बात हुई थी, तो पुरी बात भी रतन टाटा ने करने नहीं दी उनको, और उसमें कहा कि नहीं, नहीं, जे आर्डी अपनी डाइरी में लिख गए थे, कि पांच करोड जो है वो दिनने अर्शो समस्तान को देना है, तो मैंने दो करोड कर चेक तेयार रखा है, आप लेज लेकिन अगर परंपराइं ठीक हैं, भाव ठीक हैं, तो खाली कहा हुआ वचन यह भी, तो जिस प्रकार के एक आदर्शा समाज की, मानो समाज की चर्चाएं होती हैं, वो करना है, तो यह परिवार रखके अंदर स्रेष्ट परंपराइं डालना, और परंपराइं हैं उसकी continuity देना, interpretations बदलते जाएंगे उसके, तो इसकी दरश्टी से और एक प्रेथ्न होना, तो यह जो पित्र यक्या है, इसको हम एक नया, एक dimension देते हुए, इस दिशा के अंदर एक प्रेथ्न कर सकते हैं, तीसरा जो है, वहाँ, एक जो हम केते हैं कि देव यक्या, यह सभी चीज़ों के लिए क्यते हैं कि जो संसकार आदी है वो तो भाव जगत के उपर ही होते हैं, भावना के उपर ही होते हैं, तो कुछ न कुछ और उपासना है, अपने के तोत्र है, प्रार्धना हैं, कुछ न कुछ पूजा है, इसकी परंपरा है बने, और बच्चे जो हैं, उनको कुछ अच्छे बगवान के इस तोत्र हैं, विविन देवों का जो परीचे है, गीता प्रेज गोरगपुर ने बहुत अच्छी एक एक देव के बारे में चोटे-चोटे बच्चों को जानकारी दृष्टी से चित्रमाये अने एक प्रकार की आजकल और टेक्नोलोजी के द्वारा भी बहुत कुछ उपलबते और देव यहने एक देव के सांसाथ देव यह एक प्रकार की शक्तिया है सरस्वती देवी है तो विद्या की देवी के रूप में हमने माना है यम है तो मृत्यों के देवता के रूप में माना है इंत्र जो हैं सूर्य जो है तो यह जीवन देने वाले हैं चंद्रमा जो है तो वह आउशदियों के अंदर, सारा बिमार अगर आत्मे होता है तो उसके पीछे ये चंद्रमा है, और उसका अपना परिणाम है, तो इसकी द्रष्टी से और हम इसका एक विचार करते हैं, तो इसका एक विचार करना, और इसलिए कुछ अस्तोत्र हैं, कुछ श्लोग हैं, कुछ प्राण्थनाएं हैं, इनका एक अप्यास करते हुए, और ये स्विष्टी के जो इनको देव रूप में मानना, ये भावना नपक रूप से जोड़ता है, ये नदियों को अशुत्य क्यों कर पाते हैं, क्योंकि ए नंद देवी के रूप में मान देता है तो दंगा जी में कभी विषय भन हना नहीं जतेते हैं, तो ये जो एक देवी रूप से जो जुडाव जब जुडता है, तो हमारा व्यवार उसके दवारा अपनें आप भी सांद महीं आता है, तो इसकी दृष्टी से एक विचार करना तो यह देवयक्य जो है इसको भी हम एक परंपरा इसमें बना सकते हैं और चोथा जो है वह यहने जो का समाज रिना समाज का जो हमारों कर रिन है तो नरयक्य कहा गया है तो नरयक्य में परंपर आती है कि बही हर ग्रस्त के लिए नियम था कि भूजन के पहले उस जमाने के अंदर तो घर के बार आकर वो तीन बार बूलता था कोई भूजन नहीं कियो ऐसा है क्या इसले पुराने जमान में रेस्टोरेंट रोटल नहीं थी क्योंकि जरूरत ही नह अगर आपन भी जाते थे तो गाड़ी के अंदर सारा तीन महिने का और सब लाद के भी जाना पड़ता था जो जाय जाता था उसको मिल जाता था लेकिन चलो अभी समय बदला है तो बदले समय के अनुरूप हम ये नरयकी इसका सुरूप बलत सकते हैं एक हो सकता है कि हर गर अगर के अंदर एक ब्रप्व की भोजन हम करती हैं तो कब सेगम एक मुटी कोई भी अनाज है वो एक निकालने की बत्ति डाले है और मास्क के कि अंत में जा ज़रोत है, कोई ऐसी बस्ती हैं, कोई छात्रावास हैं, कोई इस प्रकार के अनाथाला हैं, कोई अन्यारी जगाएं हैं, तो वहाँ पर हम इसको दे सकते हैं, तो इसकी दृष्टी से एक प्रेत्न हो सकता है. समाज में अभी भी बहुत से इसी परंपरा है, आलंदी के अंतर ग्यानेशोरी पढ़ने के लिए जाते हैं बच्चे, तो जो पांस का गाव है, जो भी बच्चे सालों से परंपरा चल रही है, कि जो ग्यानेशोरी पढ़ने आते हैं गाव से, उनके लिए भोजन की विवस्त बराबर गाउं के लोग वहां से पेशते रहते हैं तो एक प्रकरिया ऐसी चल्दी में उनको दिखाई देती है मेरा अभी मेरे गाउं गया था गुजराद जा मेरा जन्म हुआ तो वहां दो अपने कारी करता है तो गाउं में उनों ने देखा कि 30 ऐसे घर थे जहां केवल व्रद्ध विक्ति थे बच्चे उनके बार चलेगे और इस्तिती भी नहीं ऐसी कि उनके लिए तो बड़ी समस्या है तो ये तीसों गरों के अंदर और दोनों समय ताजा भूजन बनाकर विजवाना ऐसा एक अख़ण करम चल रहा है उसके लिए लोग उसके अंदर सहवागी हो जाते हैं तो ये जो समाज का जो रिण है ये नरय की जो कहा कि मनुष्यों की चिंता तो इस रूप के अंदर ये कर सकते हैं और दूसरा समाज का रिण अगर उतारना है तो जो हमारा घर है तो हमारे घर के अंदर हमारा घर एक आदर्श घर बने इसमें आदर्श नागरीक बने तो इसकी रश्टी से हम अगर प्रयत्न करते हैं और पांचवे जो बात है इसके अंदर वह स्रश्टी का रिणा और स्रश्टी का रिणा तो यह जो संपूर्ण आजकल बड़ी गतिविधी चली ने अपनी पर्यावरण की जो सारा विशय चलाए सब तरफ वह भी हमारे उसका एक केद्र बिंदू बनना है पुरारी पर्मपरा थी ने अपनी आगी भोजन करते समय पहला ग्राज जो है वो गाई का आखरी ग्राज जो है वो कुटेगा गाई की रोटी घर में भोजन बनाते समय मा बच्चा एक ही बच्चा है बहुत प्यारा है बुखा है लेकिन रोटी बनते से मगर कहेगा तो प इसकी ये गाय की है, गाय वेल है, बच्चाबाद में है, ये जो भूरती यक्टी है, प्राणी, पक्षी, पशुर, इस जो सारी दुनिया है, इसके प्रती जो एक भाव है, आजकल हमानलों शेहर के अंदर रहते हैं, तो आजकल छोटे-छोटे चले दे कहीं, वैसे तो ये कहां जाए हो, बहुत जगे ध्यान में आता है, आजकल प्लांटेशन प्लांटेशन चलता है, लेकिन किसके लिए प्लांटेशन, तो सोंदर ये बहुत के लिए प्लांटेशन मनाएं, न आदमी के काम का, न किसी के काम का, और पक्षी जो है, उस पक्षी को भी तो खान अपलत हो जाए तो आजकल थोड़ी यह सब परियावरान और यह सब गतिली बंडे के गांट थोड़ी अवेवनिस्पर तो शेहरों में आजकल क्या हुआ है जब हम आवशक्ता समझते तो रस्ते निकालते हैं तो आजकल आप देखते होंगे कि तरह तरह के ऐसे छोटे-छोटे गोंसले बनने लगते हैं कि वह ठीक किसके लिए आके हो वह रुख सकता है अटेज जब मेरे मन में भावेर में अटेज होना जब तो रस्ता निकलेगा उसके साथ और इसनाते से और जो विशे है कि मैं जहां हूं वहां यह सारे इस रष्टी का विचार करना है कि फिर घर भी अगर मान्लो हैं तो कमसेग कुछ तो अले यह हो के वल दिवाल की पेंटिंग के उपर ही अगर पक्षी जरने नदिया और तरह तरह के उरक्ष काली पेंटिंग में देखना है कि प्रत्यक्ष में देखना है करेंगे हम कॉलोनिमे रहते हैं पाइत्में ने रेते हैं तो गमले तो में हम लगाइछा को सकते हैं कहीं किचन गांडन की बादायुक्त कल चलते हैं तो कुल मिलाकर आपकोंगे वह प्रकरती है शुद्र ईना तो ँफचता, यह भी उसका एक बागali तो यह जो स्रश्टी का रिन है तो भई यह वाकिर पशियों की जिनता, पक्षियों की जिनता, परियावन की जिनता, स्वच्छता की बात है तो इनकी द्रश्टी से अगर हम कुछ विचार करते हैं तो इसका हम और जल के जो स्रोध है जल स्वरक्षण की चलचाई चलती है खुल मिलाकर जहां कहीं भी हमारे आसपास कहीं बार हम को पता लगता है कि भी ठीक है, कहीं कोई कुवा रहा होगा, कोई बावडी रही होगी हम उनको रिवाइब कर सकते हैं क्या हमारे अगर अना बश्यक जल बैसता है तो उसको कहीं न कहीं सुरक्षण रखने की विरसा कर सकते हैं क्या दिरे दिरे जो ब्रशा का जल आता है उसकी द्रिश्टी से हम कर सकते हैं क्या तो यह जो कहा गया कि यह जो पंचे महाभूते प्रत्रिये जल है इन सबक्यप्रती वर्तमान समय के अनुकूल छोटी-छोटी गतिबे दियां। एक परिवार के रूप में मैं क्या कर सकता हूँ और मेरे आस-पास के पडोस में क्या कर सकता हूँ। और ये केवल वरिणन करने के लिए एक तो बात है कि मैं समात करूँगा। स्वामी विविकानन्द भगिनी निवित्यतन दिखा कि स्वामी विविकानन्द जाज के उपर अपने शिश्यों के साथ यात्रा कर रहे थे। और एक दिन बहुत गेरे ध्यान के अंदर डूपने के बात जाकरत हुए तो डेक पर आये और अपने सब उनको बुला करके शिश्यों को बुला कर उन्होंने कहा कि जो मुझे साक्षात कार हुआ। कि अगर पंच महायक्यों की जो प्रंपरा थी उसे modern time के अनुकूल उसका vibrant interpretation जीवन्त उसकी व्याख्या हमारे education system का अगर अंग बनती है तो उन्होंने शब्द पुरियागा कि जो नेशन री जनरेशन का हमारी कलपना है। राष्ट्र के पुन्रुत्थान की उसकी घती अनेव कुना बढ़ जाएगी। हम सब लोग भी राष्ट्र के पुन्रुत्थान में जिससे सम्पुण विश्वकाय कल्यान कर सके उसके लिए प्रवर्त हम सब कारी करता लोग है। इसलिए हम सब एक व्यक्ति या परिवार के नाते ही नहीं तो हम सब का एक संगटक का भी रूल है। और इस नाते हम सब कुटुम प्रभोधन के कारे में लगे हुए कारी करता है। स्वयम एक उधारन बने और एक संगटक के नाते इस प्रकार के बरिचना खड़ी करें। इस द्रिष्टी से इन चीजों को बढ़ाने के नाते कुछ आधार हुद बाते हैं हर घर के अंदर हो उस दिशा में प्रहितन करें। एक इस सबके संदर्व में एक प्रबोधन होना चाहिए। इसलिए हर परिवार के अंदर अनिवारे रूप से पारिवारिक गोश्टियों की परंपरा प्रारण भोग। हर परिवार साथता इक रूप से बैटना, इन सब चीजों के बारे में चिंतन करना, इसकी एक परंपरा, एक प्रारण भोग। परिवार में सभी इस्तर के लोग हैं, समय समय पर उनको इन स्रेष्ट बातों की जानकारी की दृष्टी से आयो और मुसार प्रबोधन करने की प्रकरिया हैं अपने-अपने बस्ती में, मुल्ले में, कालोनी में, अपार्टमेंट में, गाउं में, हम इसका एक विचार करें बालकों के लिए अलग, माता बेनों के लिए अलग, जो प्रोवड लोग हैं उनके लिए, बिचबीच में पारिवारी के सम्मेलनों की प्रकरियां करेखे और यह जो पंच्य महायग्यों की चर्चा है पंच्य महायोग की द्रष्टी से अपने-पने परिवार में कुछ प्रयोग, कुछ छेष्टा इंप्रारिम्हकि jewके तो अपने अच्छे अनुभों का कुछ आदान प्रणा, कुछ जर्चाएं इसकी भी एक प्रकरिया हम करें धिरे धिरे कभी-कभी ऐसा होता है कि रेगिस्तान की किसी आत्मे को कहो कि बगीचा ऐसा होता है, वन ऐसा होता है तो उसको कुछ समझ में नहीं आएगा क्योंकि मीलो मील रेथ के अलावा कुछ नहीं दिखाई देता है ऐसी आज के जमाने के अंदर जब संयुक्त परिवार तूटते तूटते नियूगलर फेमेली होते होते दीरे दीरे और चर्चाएं मेट्रोपोलिटन सिटी में चलने लगती है कि डबल इंकम और नो किड ऐसे समय के अंदर संयुक्त परिवार एक लेगिस्तान के हरी अली जैसा विशे लगता है लेकिन फिर भी समाग में कहीं कुछ उदारण है उनको कम से कम दिखाना यह चार पीड़ी एक साथ है, तीन पीड़ी एक साथ है तो इसकी दृष्टी से और एक हम कर सकते हैं और एक आखरी बात कि यहां करते समय जो स्वामी जी ने सपना देखाना दा कि संपूर राष्ट्र के अंदर यह व्यापत होना चाहिए तो हम इसकी युगानुकूल व्याख्या, युगानुकूल प्रयोग यह करते हुए इसको सारे समाज में अगर व्यापत करना है तो हम अन्यों को भी इसमें जोड़ने के माध्य हमनें और इसलिए कुटुंग प्रभोधन का कारे करता अन्य जितनी भी सामाजिक, धार्मिक, सांसकर्तिक समस्थाएं उन समस्थाओं को भी अपने साथ में जोड़कर वे समस्थाएं अपने-अपने अनुयाई, अपने-प्रभाव ठ्षेत्र के अंदर अपने-अपने डंग से यह शाश्वत विचार और उसका व्यवार अपने-प्रकार से यह पाँच रिन है, यह पाँच रिनों से ओरिन होने के लिए पाँच महायत्य हैं इसकी द्रिश्टी से अगर प्रक्रिय प्रारण होती है और यहाँ गाओं में, नगर में, अपार्टमेंट में, कॉलनी में, पहाड में, वनमासी छेतर में, रेकिस्तानी इलागों में, सब तरफ अगर ये प्रवाहा का रूप लेती है, तो जो स्वामी जी ने एक स्वपन देखा था, कि नेशन, राष्ट्री पुनुरत्थान, और वो इसलिए, कि संपूर्ण विश्वका भी कल्याण अगर होना है, मानव जाती को भी अगर सुक्षान्ती से रहना है, तो जो महान जीवन भूले इस देश ने दिये थे, जिसको हम केते हैं, कि एकी श्लोक में जो कहा गया हमारे यां, कि मात्रवत परदारेशु, प्रवत परद्रव्यशु, लोश्टवत, आत्मवत सर्वभूतेशु, यह पश्चति सपंडिता, जो पराहिस्त्री को मा समझता है, तो नईतिक जीवन मुल्यों की स्रिष्ठता, पराहिस्तन को मिट्टी समझता है, तो हर प्रकार का प्रष्टाचार, शोशन, इन सबसे मुक्त होने की आधारबूत बात, और संपूर्ण स्रिष्ठी को अपना मानना तो आत्मवत सर्वभूतेशु, यह जो स्रिष्ठ जीवन मुल्यों है, इसको व्यवार में लाने का मा अधिया में यह जो सम्पूर्ण विश्व के लिए कल्यान कानी बन सकते हैं, और इस मात्य से हम सब इसका एक विचार करें, और इन पंच यग्यों के मात्यां से भारत परव वयववर पोचें, वरत पे विश्व कल्यान का मारगा दरुशन करने में सक्षन बनाएं, इसकी प्रश्टी से परवात्मान, हम सबको प्रेवना, सामर्थते, यही निविदन करते हुए, मैं अपनी मानी को बिरांदेता हुए. इस सवाब में पस्तित, सभी महनुबाब का मैं धन्यवाद करता हुए, कि आज सभी यहां पस्तित होके पुड़म पर गोदम की गतिविदी के अंतरगत प्रांटोली ने जो सभागिता दिखाई, और आज हमारा सुब आगे है कि माने सोनी जी से हमें मार्दर्शन में प्राक्त हुआ, और मैं से हमके सभर के अंदर आगे बढ़ने का एक मार्द भी अच्छा मार्द भी हमें दिखाया, और आशा करता हूं कि सभी हम लोग अपने से शुरू करके समाज के अंदर उधारन बना पाएं, और उधारन पुस्तुत करेंगे तो ये सारी कर्दमा स्रिष्टी पे नजरानी शुरू हो जाएगी, ऐसा मेरा बचार रहा है, बहुत पुर्णे आप सब का धन्यमाद करता हूं कि आज सब यहां में के तुछुटू, पर जार मतर मोलेंगे, अभी आजी पंक्ति मैं बोलूगाँ के बाद प्रारम से थांगी पुलेंगे, सर्वे भवंतु सुखिना, सर्वे भवंतु सुखिना, सर्वे संतु जगा मया, सर्वे भग्रानि प्रश्यंतु माधष्चित्तु खाग्पवे, ओम शांती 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 सर्वे भवंतु माधष्वे थांती थीजाथ तरह कित्तु सब्सक्तु सुखित्तु झाल रवंतु सुखित्तु सर्वे, झाल दोग्म्तु सुखित्तु झाल झाल